नमस्ते दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ मैंगो की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। वो है mango cake कहिए या mango idli. बहुत ही टेस्टी बनती है और बच्चों को भी पसंद आती है। तो चलिए हम पके हुए आम से mango idli बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे पका हुआ आम ले लिया है। जो आम में गूदा हो वही आम लीजिए, मीठी आम होनी चाहिए। तो हमने यहाँ पे एक आम ले लिया है पका हुआ। अब मैं एक चाकू लेती हूँ और चाकू से इसको पहले ऊपर से कट कर देती हूँ। उसके बाद इसको साइड से इस तरह से काट लेना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से साइड से काट लेती हूँ और काट करके इसका मैं इस तरह से कट करूँगी। तो इसको पीस में इस तरह से काट करके और हम इसका पल्प निकाल लेंगे। तो इस तरह से चाकू से हमने यहाँ पे कट कर लिया है और कट करके फिर इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम पीस में इसको निकाल लेते हैं एक चमचे से इस तरह से कट करके और यहाँ पे प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो पहले आम का इस तरह से आपको कट करके पहले निकाल लेना है, छिलके से अलग कर लेना है। तो यहाँ पे हमने काट के अलग कर लिया है आम को। मैं यहाँ एक आम का बना रही हूँ, आप चाहें तो जितना भी बनाना चाहते हो उतना बनाइए। अब यहाँ मैं मिक्सी का एक पॉट ले लेती हूँ और पॉट में मैं डाल देती हूँ ये तीन चम्मच चीनी है। तो अगर आपका मीठा आम है ज़्यादा तो आप कम या ज़्यादा चीनी कर सकते हैं। अब इसको मैं पीस करके पाउडर बना लेती हूँ, यानी शुगर पाउडर। तो हमने मिक्सी चलाकर इसको पीस लिया है। तो देखिए यहाँ शुगर पाउडर बन करके तैयार हो गया है। अब इसको मैं निकाल ली हूँ एक कटोरी में और फिर उसी मिक्सी के पॉट में मैं जो आम काट के पल्प निकाली थी उसको इसमें डाल देती हूँ, जो टुकड़ों में काटी थी आम। तो यहाँ पे उसी मिक्सी के पॉट में डाल करके फिर से मैं इसको चला ली हूँ, पेस्ट बना ली हूँ। तो आप देख रहे होंगे इस तरह से कोई गुठलियाँ लम्स नहीं रहे। आप अच्छी तरह से इसको पेस्ट तैयार कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैंगो का पीस करके हम यहाँ पे पेस्ट तैयार कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे एक बाउल ले लेते हैं और बाउल में हम डाल देते हैं कुकिंग ऑयल। तो यहाँ हम डेढ़ चम्मच कुकिंग ऑयल को डाल देंगे। तो यहाँ हमने डेढ़ चम्मच कुकिंग ऑयल को डाल दिया है। अब इसमें डाल देते हैं चीनी पाउडर जो हमने मिक्सी में पीस के तैयार किया था, शुगर पाउडर, उसको मैं इसमें डाल देती हूँ। आपका अगर आम मीठा हो तो आप कम या ज़्यादा चीनी को कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे चीनी पाउडर को डाल करके और उसमें इस तरह से चमचे से ऑयल में मिक्स कर दे रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मिक्स कर दी हूँ।
अब मैं यहाँ पे डाल देती हूँ आम का पल्प जो हमने मिक्सी में पीस के तैयार किया था, उसको पेस्ट को इसमें डाल देती हूँ। तो यहाँ पे मैं पेस्ट को डाल दी हूँ और पेस्ट डालने के बाद अब एक चमचे से इसको मिक्स कर देते हैं इसमें। तो यहाँ पे अच्छी तरह से इसको चीनी पाउडर के साथ मिक्स कर देना है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे हमने इसे फेंट लिया है अच्छी तरह से, ये मिक्स हो गई है। तो अच्छी तरह से चीनी इसमें घुल गई है। अब हम यहाँ पे लेंगे मैदा। तो हमने एक कटोरी भर के मैदा लिया है, उसको मैं इसमें डाल देती हूँ, यानी एक कप मैदा है तो उसको मैं इसमें डाल दी हूँ। और डाल करके फिर मैदे को भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैदे को भी चमचे से मिक्स करते हैं। तो यहाँ पे मैदा भी हमने मिक्स कर लिया है। तो आप इस तरह का बैटर यहाँ पे बन गया है। अब मैं यहाँ पे ली हूँ दूध। तो हमने यहाँ पे एक कटोरी दूध लिया है। पूरा एक कटोरी दूध हम एक बार में नहीं डालेंगे, जितना काम पड़ेगा उतना मैं दूध डालूँगी। तो मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच तक थोड़ा सा दूध डाली हूँ और डाल करके फिर इसको मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से चमचे से दूध को डाल करके यहाँ पे मिक्स कर लेना है आपको। तो यहाँ पे हमने चमचे से डाल करके और इसको मिक्स कर लिया है। तो मैं बस तीन चम्मच दूध ही डाली थी और तीन तीन चम्मच दूध डालने के बाद अब हम यहाँ पे थोड़ा सा दूध और डालेंगे। तो बस फिर मैं दो चम्मच और दूध इसमें डाल दे रही हूँ। ज़्यादा दूध आपको एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो आपकी बैटर पतली हो जाएगी और आपका mango cake या mango idli ख़राब हो जाएगा। तो मैं दो चम्मच दूध डाली हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम फूड कलर डालेंगे, यानी कि येलो कलर का हमने यहाँ पे एक पिंच फूड कलर डाल दिया है। अगर आपको कलर नहीं पसंद है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे फूड कलर थोड़ा सा कलर अच्छा लगे इसके लिए मैं डाली हूँ। तो फूड कलर डाल करके खाने वाला कलर को डाल करके इसमें मैं मिक्स कर दे रही हूँ चमचे से। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको ये मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से चला करके और अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, कलर भी अच्छा आया है। तो ये बैटर इस तरह का बन गया है, आप देख रहे होंगे ना गाढ़ी बैटर है ना ज़्यादा पतली है। तो यहाँ पे इस तरह का बैटर आपको भी तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे बेकिंग पाउडर लेते हैं। तो उसको मैं यहाँ पे छोटी चम्मच से डाल दूँगी आधा चम्मच से भी कम बेकिंग पाउडर। आप बेकिंग पाउडर के जरा जगह ईनो भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाली हूँ। तो बेकिंग पाउडर डाल करके इसको एक चमचे से अच्छी तरह से मिला लेना है। तो यहाँ पे इसको भी मिक्स कर लेना है। बेकिंग पाउडर आपको सबसे पीछे डालना है। सारे बैटर मिक्स करने के बाद सबसे पीछे डालिएगा। तो सबसे बाद में आपको डालना है बेकिंग पाउडर। तो हमने यहाँ बेकिंग पाउडर डालकर मिला दिया है। उसके बाद यहाँ पे ली हूँ मैं टूटी फ्रूटी। तो यहाँ पे मैं रेड कलर का टूटी फ्रूटी ली हूँ, उसको मैं इसमें मिला देती हूँ। आप चाहें तो कोई भी कलर का टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं। मैं यहाँ रेड कलर का डाल रही हूँ। तो टूटी फ्रूटी हमने रेड कलर का डाल दिया है और इसको इस तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिए हैं। अब इधर गैस के तरफ हम भगोना चढ़ा दिए हैं और उसमें मैं डेढ़ गिलास पानी डाल दी हूँ और तब तक पानी हमारी गर्म हो रही है। अब मैं इधर बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ। अगर आपके पास टूटी फ्रूटी नहीं हो तो ऐसे भी आप बना सकते हैं बिना टूटी फ्रूटी के भी। तो उधर मैं हमारी पानी गर्म हो रही है। अब मैं यहाँ पे एक idli स्टैंड लेती हूँ और idli स्टैंड में ऑयल मैं ग्रीस कर लेती हूँ इस तरह से। तो इस तरह से ब्रश से आप ऑयल ग्रीस कर लीजिए या फिर अपने हाथों से भी उसमें ऑयल ग्रीस कर लेते हैं कुकिंग ऑयल, ताकि नीचे से चिपकेगी नहीं आपकी idli. तो देखिए इस तरह से हमने सारे खानों में ऑयल ग्रीस कर लिया है। और ऑयल ग्रीस करने के बाद अब मैं इसमें तो जितने भी आपके पास स्टैंड के खाने हैं उस सारे में आप ऑयल पहले ग्रीस करके रख लीजिए। तो हमने यहाँ पे रख लिया है। उसके बाद अब बैटर को फिर से मिक्स कर लेते हैं और मिला करके फिर इसमें एक चमचे से बैटर को भरेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से आप चमचे से बैटर को भरिए। तो एक से डेढ़ चम्मच बैटर को मैं भर रही हूँ इसमें। आप ऊपर तक पूरा नहीं भरिएगा, नहीं तो ये फूलेगी तो और ऊपर हो जाएगी। तो आप थोड़ा सा कम ही बैटर को भरना है, जितना आपका खाना बना हुआ है उससे थोड़ा कम ही भरेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे सारे खाने में बैटर को भर लिए हैं। और बैटर भरने के बाद अब मैं ऊपर से ये टूटी फ्रूटी थोड़ा सा ऊपर से मैं डाल देती हूँ, क्योंकि अंदर तो मैं मिक्स कर दी थी। अब मैं ऊपर से थोड़ा सा इस तरह से आपको डाल देना है ताकि देखने में अच्छा लगे और खाने में भी अच्छा लगे। तो मैं यहाँ टूटी फ्रूटी देखिए इस तरह से सारे जो idli है उस पर मैं डाल देती हूँ। तो यहाँ पे सारे पे डाल करके हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है mango idli. तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे सारे खाने में हम इसी तरह से भर लिए हैं। और भरने के बाद फिर मैं ऊपर से टूटी फ्रूटी डाल करके और इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे सारा को तैयार कर लिए हैं स्टैंड में। अब इधर गैस पे हमारा पानी भी अच्छी तरह से खौल गया है, गर्म हो गया है।
तो इसमें हम स्टैंड को डाल देते हैं जिसमें हमने idli को भरी है। तो यहाँ पे स्टैंड को इसके अंदर डाल देना है। तो हमने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी दिया था, ज़्यादा पानी ऊपर तक नहीं दीजिएगा, नहीं तो idli में अंदर में पानी चली जाएगी। अब मैं एक ढक्कन से ढक देती हूँ इसको पंद्रह से बीस मिनट तक धीमी आंच पे। तो यहाँ पे हमने ढक दिया है और ढकने के बाद फिर पंद्रह मिनट हो गई है। अब मैं इसका ढक्कन हटा लेती हूँ और हटाने के बाद इसको चेक कर लेते हैं ये हुआ है कि नहीं। तो हम यहाँ पे एक टूथपिक ले लेते हैं, आप चाहें तो चाकू से भी इसको चेक कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं इसके अंदर डाल करके चेक कर रही हूँ तो बिल्कुल यह साफ़ निकल रही है, इसमें बिल्कुल नहीं चिपक रही है। अगर आपके चिपके तो आप एक दो मिनट फिर छोड़ करके ढक करके पका सकते हैं। तो चिपकी नहीं, यानी कि बिल्कुल पक गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए मैं इसको छोड़ दी थी। तो idli बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब मैं एक चाकू से इसको हल्का हल्का साइड से छुड़ा लेती हूँ, निकाल लेती हूँ। आप गर्म गर्म idli नहीं निकालिएगा, नहीं तो आपकी idli नीचे से चिपक जाएगी, तो ठंडे करके ही निकालिएगा। तो देखिए अच्छी तरह से ठंडी हो गई है, मैं चाकू से इसको निकाल के दिखा देती हूँ। तो अब देखिए यहाँ mango idli यानी mango cake जो भी आप कहिए इसको बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख रहे होंगे कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अभी आम का सीज़न है, आप इसको बनाइए और घर परिवार बच्चों के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत ही अच्छी लगती है और सभी को पसंद भी आएगी और टेस्टी और हेल्दी भी होती है। तो अगर हमारा ये mango idli mango cake बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।